साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में एक नया टॉपिक मध्य प्रदेश का लेकर आए हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे वह है मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य। यह जो टॉपिक है इससे संबंधित बहुत सारे जो क्वेश्चन है आपके एमपी की जितने भी एग्जाम्स आप देते हैं उनमें मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य से संबंधित चार से पाँच क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिलते हैं। तो इसलिए यह जो टॉपिक है हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा, साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही अगर इसकी आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमारा NISHCHAY EXAM App जो एप्लीकेशन है इसको डाउनलोड करना होगा और डाउनलोड करने के बाद इस ऐप पर जाकर आप इसकी पीडीएफ ले सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले जो क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है कि विश्व की पहली टाइगर सफारी मध्य प्रदेश के किस जिले में आपकी स्थापित की गई है। चार ऑप्शन है रीवा, सतना, पन्ना या मंडला। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश के सतना जिले में विश्व की पहली टाइगर सफारी आपकी स्थापित की गई है। देख लीजिए यहाँ पर लंबे समय तक टाइगर राज्य का दर्जा प्राप्त मध्य प्रदेश के नाम एक और उपलब्धि तब जुड़ गई जब 3 अप्रैल 2016 को सतना जिले के मुकुंदर मुकुंदपुर में विश्व की पहली टाइगर सफारी का औपचारिक रूप से लोकार्पण किया गया। तो देखिए विश्व की पहली टाइगर सफारी कहाँ पर स्थापित की गई तो मुकुंदपुर जो कि आपका सतना जिले में एक जगह है। और कब की गई तो आपकी यह की गई थी 3 अप्रैल 2016 को। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए कि सतना जिले के मुकुंदपुर में स्थापित विश्व की पहली टाइगर सफारी का नाम किसके नाम पर रखे जाने की घोषणा की है। चार ऑप्शन है वीर सिंह बुंदेला, ठाकुर रणमत सिंह, महाराजा मार्तंड सिंह या छत्रसाल। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन सी महाराजा मार्तंड सिंह के नाम पर जो है यह जो विश्व की पहली टाइगर सफारी जो कि मध्य प्रदेश में स्थापित की गई है इसका जो नाम है महाराजा मार्तंड सिंह के नाम पर जो है आपका रखा जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है विश्व का पहला गो अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित किया गया है। चार ऑप्शन है यहाँ पर शाजापुर, आगर मालवा, उज्जैन या देवास। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश के आगर मालवा में विश्व का पहला गो अभ्यारण्य आपका स्थापित किया गया है। तो मध्य प्रदेश के आगर मालवा जिले के सुसनेर क्षेत्र में के ग्राम सालरिया में विश्व का पहला कामधेनु गो अभ्यारण्य आपका स्थापित किया गया है जो कि आपका चार सौ बहत्तर हेक्टेयर में फैला। इस गो अभ्यारण्य में गो उत्पादों का उत्पादन किया जाएगा, साथ ही इन पर शोध करने के लिए एक शोध केंद्र भी आपका यहाँ पर स्थापित किया जाएगा। तो इसलिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट बनता है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में विश्व का पहला गो अभ्यारण्य आपका स्थापित किया गया, तो यह मध्य प्रदेश के का जो आपका आगर मालवा जिला, जो कि प्रदेश का इक्यानवा जिला बना है, वहाँ पर स्थापित किया गया है। साथ ही देखिए यहाँ पर अभी हाल ही में एक न्यूज़ में पढ़ा था कि देश का पहला गो स्तंभ जो है मध्य प्रदेश के किस जिले में आपका स्थापित किया गया है या किया जाएगा, तो यह जो है मध्य प्रदेश के देवास जिले में आपका स्थापित किया जाएगा। तो यहाँ से भी जो है क्वेश्चन बन सकता है कि मध्य प्रदेश देश का पहला गो स्तंभ मध्य प्रदेश के किस जिले में आपका स्थापित किया किया जाएगा, तो यह जो है देवास जिले में स्थापित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा पांच नए टाइगर रिजर्व अभ्यारण्य स्थापित किए जाने की घोषणा में मध्य प्रदेश का कौन सा अभ्यारण्य शामिल है? चार ऑप्शन है रातापानी, राष्ट्रीय चंबल, कुनो या रालामंडल। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश का जो रातापानी अभ्यारण्य है, इसको टाइगर रिजर्व जो है आपका घोषित किया गया था। तो देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्रालय ने पांच नए टाइगर अभ्यारण्य स्थापित करने का फैसला लिया है। इनमें मध्य प्रदेश का जो रातापानी टाइगर अभ्यारण्य है या रातापानी टाइगर रिजर्व अभ्यारण्य भी जो है आपका शामिल किया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि रातापानी जो टाइगर रिजर्व अभ्यारण्य है आपका कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है आपका रायसेन जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? रायसेन जिले में स्थित है। वहीं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश में वर्तमान में नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कितनी है, तो यहाँ पर बारह है। और जो बारहवां राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश का कौन सा है, तो कुनो पालमपुर जो नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश का बारहवां राष्ट्रीय उद्यान है। और यह कहाँ पर स्थित है, तो यह मध्य प्रदेश के आपके श्योपुर जिले में स्थित है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यही है जो हमने आपको अभी बताया कि मध्य प्रदेश में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान है, तो मध्य प्रदेश में जो है आपके बारह राष्ट्रीय उद्यान है, यानी कि ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। कौन कौन से यहाँ पर है, तो देखिए कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, संजय राष्ट्रीय उद्यान, पेंच, सतपुड़ा, वन विहार, फांसिल और ओंकारेश्वर। साथ ही जो कुनो पालमपुर आपका बारहवां बना है वह भी जो है मध्य प्रदेश का आपका राष्ट्रीय उद्यान है। तो इसको मिलाकर आपके मध्य प्रदेश में कुल वर्तमान में आपके बारह राष्ट्रीय उद्यान है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश का वह एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है जहां पर बेडरी प्रजाति का बारहसिंगा आपका पाया जाता है। चार ऑप्शन है सतपुड़ा, बांधवगढ़, कान्हा किसली या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है मध्य प्रदेश का जो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ पर बेडरी प्रजाति का जो बारहसिंगा है आपका पाया जाता है। तो मंडला जिले में स्थित कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान अपने प्राकृतिक सौंदर्य और रमणीयता के लिए विख्यात है। यहाँ पर शेर, चीतल, रिछ, नीलगाय, कृष्णमृग, हिरण आदि के साथ ही दुर्लभ प्रजाति का बेडरी प्रजाति का जो बारहसिंगा है वह भी आपका पाया जाता है, जो प्रदेश में एकमात्र इसी उद्यान में आपका मिलता है। वहीं बात करें कि जो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है इसकी स्थापना कब की गई थी, तो 1955 में जो है इसकी आपकी स्थापना हुई थी। साथ ही इसे उन्नीस में टाइगर प्रोजेक्ट का जो दर्जा है वह दिया गया। साथ ही देखिए कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान प्रदेश का एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका स्वयं का शुभंकर जो है इसने जारी किया है और वह है भूरा द बारासिंगा। तो भूरा द बारासिंगा जो कान्हा नेशनल पार्क है इसका आपका शुभंकर है और मध्य प्रदेश का एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका स्वयं का अपना शुभंकर है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भूरा द जो बारासिंगा या जो शुभंकर है किसने तैयार किया है, तो जो रोहन चक्रवर्ती है उनके द्वारा यह जो सिंबल है इसको आपका तैयार किया गया है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन जो है आपका बन सकता है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस जिले में काले हिरण कृष्ण मृग मृग के आवास के लिए प्रदेश का पहला कंजर्वेशन रिजर्व आपका आपका जो है स्थापित किया जाएगा। तो चार ऑप्शन है यहाँ पर, सीहोर, छिंदवाड़ा, शिवपुरी या शाजापुर। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है शाजापुर जिले में जो है आपका प्रदेश का पहला कंजर्वेशन रिजर्व स्थापित किया जाएगा। और किसके लिए होगा, तो जो काले हिरण है या कृष्ण मृग है उनके संरक्षण के लिए। तो देख लीजिए यहाँ पर इससे जुड़ी जानकारी। तो प्रदेश का पहला कंजर्वेशन रिजर्व यानी कि सामुदायिक संरक्षित क्षेत्र जो है आपका शाजापुर में स्थापित किया जाएगा और शाजापुर जिले में लगभग आपके जो है 1100 हिरण यहाँ पर रहते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के संबंध में सही कथनों को कूट द्वारा चुनिए, यानी कि जो सही कथन है वह हमें यहाँ पर बताना है। तो यह 1933 में आपका अभयवन बना था, यह कथन आपका बिल्कुल सही है। दूसरा है यहाँ पर कि उन्नीस सौ बावन में अभ्यारण्य तथा 1955 में इसे राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, यह भी हमारा कथन बिल्कुल सही है। ऑप्शन सी है यहाँ पर कि इसका क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर वर्ग मीटर है। देखिए यहाँ पर देखिए सिर्फ हम हमको वर्ग मीटर दे दिया गया है, यानी कि किलोमीटर यहाँ पर नहीं दिया गया है। लेकिन जो हमारा कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है 940 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तो ऑप्शन थ्री जो है हमारा यहाँ पर गलत होता है। वहीं इसमें उन, इसे जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में टाइगर प्रोजेक्ट में आपका शामिल किया गया था, तो ये भी ऑप्शन हमारा राइट बनता है, यानी कि पहला, दूसरा और जो चौथा ऑप्शन है हमारा राइट बनता है। तो ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट जवाब बनता है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ तिरपन में तिरपन सॉरी उन्नीस सौ तैंतीस में आपका जो है अभय अभयवन बना तथा स्वतंत्रता पश्चात उन्नीस सौ बावन में अभ्यारण्य तथा 1955 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिलने के बाद सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौहत्तर में टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत आपका इसको शामिल किया गया था। इस उद्यान का क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर है, न कि 940 वर्ग मीटर। अतः कथन तीसरा जो है हमारा यहाँ पर असत्य होता है। अगला क्वेश्चन, पार्क इंटरप्रिटेशन योजना आपकी कहाँ पर लागू की गई? चार ऑप्शन है, कान्हा किसली, पेंच, फोसिल या सतपुड़ा। तो इसका ऑप्शन बी जो है यानी कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान में आपकी पार्क इंटरप्रिटेशन योजना जो है लागू की गई है। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर सॉरी ऑप्शन ए जो है राइट आंसर बनेगा। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में जो है आपके पार्क इंटरप्रिटेशन योजना जो है लागू की गई है और किसके सहयोग से जो है इसको लागू किया गया है, तो अमेरिका की जो नेशनल पार्क सर्विस के सहयोग से पार्क इंटरप्रिटेशन जो योजना है आपके कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में जो है लागू की गई है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि प्रदेश का प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है, उमरिया, डिंडोरी, शिवपुरी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी, डिंडोरी में जो है मध्य प्रदेश का प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान आपका स्थित है। भारत के चार जीवाश्म फासिल राष्ट्रीय उद्यानों में से एक मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में स्थित है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में आपकी की गई थी। यहाँ पर भूतल जीवाश्म जो है आपके रखे जाते हैं। साथ ही जो डायनासोर जीवाश्म पार्क है यह भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यह कहाँ पर है? तो यह मध्य प्रदेश के आपके धार जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि टाइगर राज्य किसे घोषित किया गया है। चार ऑप्शन है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या जम्मू कश्मीर। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश को टाइगर राज्य जो है आपका घोषित किया गया था। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो भारत में सबसे अधिक टाइगर मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं और इनका मध्य प्रदेश के कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में विशेष रूप से संरक्षण किया जाता है। इस कारण मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट भी कहते हैं। साथ ही आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर बता दें कि जो 2018 की जो आपके टाइगर टाइगर गणना की जो रिपोर्ट जिसे कि 2019 में आपका प्रकाशित किया गया, उसके अनुसार जो देश में सर्वाधिक जो बाघों की संख्या है हमारे मध्य प्रदेश में है और उस रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या कितनी थी तो आपकी 526 थी। दूसरा स्थान जो है इसमें आपका कर्नाटक रखता है 524 बाघों के साथ, यानी कि मात्र दो बाघ आपके कर्नाटक में कम निकले, नहीं तो ये दोनों जो है आपके बराबर आ जाते हैं। तो इसलिए 2018 की जनगणना जो बाघ गणना हुई थी उसके अनुसार सर्वाधिक जो बाघ है हमारे मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं कितने हैं तो आपके जो है 526 बाघ जो है यहाँ पर पाए गए थे। दूसरे पे कर्नाटक आता है। साथ ही यहाँ पर जानकारी के लिए बता दें कि जो 29 जुलाई है इसको प्रति प्रतिवर्ष आपका अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो है मनाया जाता है। तो 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस आपका प्रतिवर्ष मनाया जाता है और इसी दिन जो है आपकी जो रिपोर्ट आई थी बाघ गणना की रिपोर्ट इसी दिन जारी की गई थी। तो यहाँ पर जो है इस रिपोर्ट से जुड़ी जानकारी जो है हमारे लिए इम्पोर्टेंट बनती है। देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। तो हमें यहाँ पर जो है सम्मिलित करना है, एक तरफ राष्ट्रीय उद्यान है, दूसरे तरफ जो वह कहाँ पर स्थित है वह हमें बताना है। तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ पर स्थित है? मंडला में स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो यह आपका कहाँ पर स्थित है? तो देखिए बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है वह शहडोल में न होकर आपका उमरिया जिले में स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो आपका उमरिया जिले में स्थित है। माधव राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो यह शिवपुरी में है और इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका छत्तीसगढ़ का है यह बस्तर में स्थित है। तो इस प्रकार जो हमारा इसका राइट आंसर बनता है वह बनेगा। चलिए यहाँ पर इसका आंसर ही आपको सबसे पहले बता देते हैं। तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका कहाँ पर स्थित है? तो मंडला में स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आपका देखिए, पहले जब इसका जो उमरिया जिले का गठन शहडोल उमरिया जिला नहीं बना था तब जो है ये आपका शहडोल के अंतर्गत आता था, लेकिन जब उमरिया जिला बन गया तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका उमरिया जिले के अंतर्गत आता है। तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो आपका उमरिया जिले में स्थित है। वहीं बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान शिवपुरी में स्थित है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान बस्तर छत्तीसगढ़ में जो है आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मगर तथा घड़ियालों का संरक्षण कहाँ पर किया जा रहा है? तो यह किया जा रहा है चंबल और सोन नदी में। मध्य प्रदेश में मगर व घड़ियालों का संरक्षण चंबल, सोन व केन अभ्यारण्य में होता है। मुख्यतः चंबल, मुरैना व छतरपुर पन्ना में घड़ियालों एवं मगर का जो संरक्षण है आपका किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र सफ़ेद शेरों के लिए प्रख्यात है? तो जो बघेलखंड वाला आपका इलाका है सफ़ेद शेरों के लिए जो है आपका जाना जाता है, या सफ़ेद शेरों की भूमि के नाम से भी आपका जो है बघेलखंड को जाना जाता है। मध्य प्रदेश के बघेलखंड के पठार के अंतर्गत शहडोल, सीधी, उमरिया, डिंडोरी जिले आपके आते हैं। इसी पठार के उमरिया जिले में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आपका स्थित है, जो सफ़ेद शेरों के लिए प्रसिद्ध है। मालवा का पठार कपास के क्षेत्र के लिए भी जो है आपका जाना जाता है। और सर्वाधिक अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बाघों का घनत्व मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में मिलता है, तो वह जो है आपका यह जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, यहीं पर बाघों का सर्वाधिक घनत्व आपका मिलता है। अगला क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत कौन सा राष्ट्रीय उद्यान शामिल नहीं है? चार ऑप्शन है, पन्ना, पेंच, बांधवगढ़ या माधव। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी, माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका इस प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल नहीं है। माधव राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो कि कहाँ पर स्थित है, तो यह आपके मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में स्थित है और इसकी स्थापना अगर आपसे पूछी जाए तो 1958 में जो है आपकी इसकी स्थापना की गई थी। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। बाघों के संरक्षण के लिए लागू की गई टाइगर प्रोजेक्ट योजना 1974 के अंतर्गत शामिल राष्ट्रीय उद्यानों में मध्य प्रदेश का माधव राष्ट्रीय उद्यान शामिल नहीं है, जबकि अन्य तीन इस योजना में आपके जो है शामिल किए गए हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि टाइगर प्रोजेक्ट योजना सर्वप्रथम मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में लागू हुई थी? चार ऑप्शन है, कान्हा किसली, पेंच, बांधवगढ़ या पन्ना। तो इसका राइट आंसर बनता है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में सर्वप्रथम मध्य प्रदेश में राष्ट्र यह जो आपकी योजना है लागू की गई थी। बात करें तो, तो कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में कब शामिल की, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को जो है प्रोजेक्ट टाइगर में कब शामिल किया गया? 1974 में। पेंच राष्ट्रीय उद्यान 1980 में, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान 1993 में और पन्ना राष्ट्रीय उद्यान 1994 में तथा सतपुड़ा तथा संजय जो यह राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पर भी जो है यह योजना आपकी लागू है। तो मध्य प्रदेश के छः ऐसे राष्ट्रीय उद्यान है जहाँ पर कि यह जो है आपकी योजना लागू है। साथ ही एक अभ्यारण्य रातापानी अभ्यारण्य, वहाँ पर भी जो है आपका यह जो टाइगर प्रोजेक्ट योजना है इसको लागू किया गया था। तो कुल मिलाकर मध्य प्रदेश के छः अभ्यारण्य सॉरी छः राष्ट्रीय उद्यान और एक अभ्यारण्य ऐसे हैं जहाँ पर कि आपकी यह योजना लागू है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। चार ऑप्शन है सतपुड़ा, पेंच, बांधवगढ़ या कान्हा किसलिए। तो जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है आपका बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। मध्य प्रदेश का बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ अड़सठ में आपका स्थापित किया गया था, जो उमरिया जिले के अंतर्गत आपका स्थित है। यह राष्ट्रीय उद्यान पहाड़ियों से घिरा हुआ है, इसलिए इसे बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ राष्ट्रीय उद्यान भी कहा जाता है। साथ ही इस राष्ट्रीय उद्यान से एक नदी भी निकलती है जिसका नाम है चरण गंगा नदी। चरण गंगा नदी मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है? तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। अगला यहाँ पर है कि रेप्टाइल पार्क आपका कहाँ पर स्थापित किया गया या कहाँ पर स्थित है। चार ऑप्शन है सीधी, पन्ना, रीवा या इनमें से कोई नहीं। तो जो पन्ना जिला है वहाँ पर आपका रेप्टाइल पार्क जो है स्थापित किया गया। और जो यहाँ पर रेप्टाइल पार्क का मतलब होता है कि रेंगने वाले जीवों जैसे घड़ियाल, मगरमच्छ आदि के संरक्षण के उद्देश्य से यह जो है पार्क निर्मित किया गया है, जो प्रदेश में इस प्रकार का एकमात्र जो है आपका पार्क है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, एक तरफ हमें राष्ट्रीय उद्यान दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनके स्थापना वर्ष दिए गए हैं, तो इन्हें हमें मिलाना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमारा आता है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की बात करें हम कि इसकी स्थापना कब की गई, तो 1981 में इसकी स्थापना हुई थी। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान की 1979 में हमारी स्थापना हुई थी। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की 1983 में और माधव राष्ट्रीय उद्यान की आपकी 1958 में जो है स्थापना हुई थी। यानी कि ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लीजिए यहाँ पर कुछ और राष्ट्रीय उद्यान और उनके स्थापना वर्ष दिए गए हैं। तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो 1955 में स्थापित हुआ। माधव राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका शिवपुरी जिले में स्थित है उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापित किया गया। बांधव राष्ट्रीय उद्यान जो कि उमरिया जिले में स्थित है इसे 1968 में जो है आपका स्थापित किया गया। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में स्थित है, इसकी स्थापना 1979 में की गई। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका आप पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका इधर ऊपर वाले क्षेत्र में, पन्ना वाले क्षेत्र में जो है आपका स्थित है, तो इसकी स्थापना 1981 में की गई। संजय राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका सीधी में स्थित है, इसकी स्थापना 1981 में की गई थी। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका होशंगाबाद जिले में स्थित है, इसकी स्थापना 1981 में हुई। पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका सिवनी छिंदवाड़ा जिले में फैला हुआ है, इसकी स्थापना भी 1983 में हुई थी। वहीं फासिल उद्यान जो कि आपका 1968 में जो है इसकी स्थापना की गई थी और ये कहाँ पर है, तो ये मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में स्थित है। वहीं देखिए तीन और राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पर बाकी रह गई है। एक है हमारा जो कि वह आता है डायनासोर राष्ट्र डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान या डायनासोर जीवाश्म पार्क वाला जो राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका धार जिले में स्थित है। वहीं एक और बसता है ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान। ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका खंडवा जिले में स्थित है। वहीं एक और है कुनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान जो कि मध्य प्रदेश का बारहवां राष्ट्रीय उद्यान बना और यह जो है आपके मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित है और इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा वर्ष 2018 में आपका दिया गया था। तो यह मध्य प्रदेश के बारह राष्ट्रीय उद्यान आपको यहाँ पर बता दिया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में कुल टाइगरों की संख्या के कितने प्रतिशत है टाइगर जो है मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। तो बाईस प्रतिशत कुल टाइगरों का जो है हमारा मध्य प्रदेश में पाया जाता है। मध्य प्रदेश में टाइगरों की संख्या अधिक होने से केंद्र सरकार ने इसे टाइगर स्टेट भी घोषित किया है। यह प्रदेश के कुल टाइगरों की संख्या का लगभग बाईस प्रतिशत टाइगरों को संभाले हुए हैं। सर्वाधिक टाइगर जो है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में है, जबकि सर्वाधिक घनत्व वाला जो राष्ट्रीय उद्यान है वह आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में पहाड़ी की चोटी पर जॉर्ज केसल भवन जो है आपका बना है? तो यह जो माधव राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पर जो है आपका यह भवन बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का माधव राष्ट्रीय उद्यान में एक पहाड़ी के शिखर पर जॉर्ज केसल नामक एक भव्य भवन भवन जो है आपका बना हुआ है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कुल कितने अभ्यारण्य हैं? तो इकतीस जो है मध्य प्रदेश में कुल आपके अभ्यारण्य है। ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। तो मध्य प्रदेश में वर्तमान में आपके बारह राष्ट्रीय उद्यान और सॉरी तीस अभ्यारण्य है। हाँ, वह जो एक अभ्यारण्य था आपका कुनो पालमपुर, वह उसको राष्ट्रीय उद्यान बना दिया गया। तो मध्य प्रदेश में जो है आपके अगर पूछा जाए कि वर्तमान में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान है तो आपके बारह है, और अगर अभ्यारण्य आपसे पूछे जाए तो वह तीस अभ्यारण्य है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश में सोन चिड़िया का संरक्षण किस अभ्यारण्य में किया गया था? चार ऑप्शन है घाटीगांव, करेरा, ए और बी दोनों या उक्त में से कोई नहीं। तो हमारा ऑप्शन सी ए और बी दो, बी दोनों जो है हमारा राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश में लुप्त प्राय सोन चिड़िया के लिए दो अभ्यारण्य घाटीगांव जो कि ग्वालियर में स्थित है, करेरा जो कि शिवपुरी में स्थापित किए गए हैं, जो सोन चिड़िया के विशेष संरक्षण के लिए आपके जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में खरमोर पक्षी को किस अभ्यारण्य में संरक्षित किया गया? चार ऑप्शन है नौरादेही, पालमपुर, सरदारपुर या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन सी सरदारपुर जो अभ्यारण्य है खरमोर पक्षी के संरक्षण के लिए आपका जाना जाता है, और यह किस जिले में आता है? तो यह मध्य प्रदेश के धार जिले में आपका आता है। मध्य प्रदेश के खरमोर पक्षी को संरक्षण प्रदान करने के लिए दो अभ्यारण्यों की आपकी स्थापना की गई, जिनमें सरदारपुर धार तथा सेलाना अभ्यारण्य जो है आपका रतलाम में स्थित है। तो देखिए मध्य प्रदेश में खरमोर पक्षी के संरक्षण के लिए दो अभ्यारण्य आपके जाने जाते हैं, पहला है सरदारपुर अभ्यारण्य और दूसरा है आपका सेलाना अभ्यारण्य। सरदारपुर अभ्यारण्य आपका धार जिले में स्थित है और जो सेलाना अभ्यारण्य है रतलाम जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश में घड़ियाल का संरक्षण इस अभ्यारण्य में किया जाता है। चार ऑप्शन है चंबल, केन, सोन या उपरोक्त सभी में। तो इसका जो आपका राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी में जो है आपका घड़ियाल का संरक्षण किया जाता है, यानी कि चंबल, सोन और केन, इन तीनों जगह जो है आपका इसका संरक्षण किया जाता है। मध्य प्रदेश में घड़ियाल का संरक्षण राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य जो कि मुरैना में स्थित है, केन अभ्यारण्य जो कि छतरपुर पन्ना जिले में आपका फैला हुआ है, तथा सोन अभ्यारण्य जो कि सीधी शहडोल में है, यहाँ पर जो है आपका घड़ियालों का संरक्षण किया जा रहा है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? चार ऑप्शन है, नौरादेही, राला मंडल, गांधी सागर या पेंच। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है नौरादेही, जो कि मध्य प्रदेश का आपका सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। और कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के आपके सागर जिले में स्थित है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है तो यह है आपका राला मंडल अभ्यारण्य। और यह कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के आपके इंदौर जिले में स्थित है। गांधी सागर अभ्यारण्य की बात करें तो यह कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका मंदसौर में स्थित है। वहीं पेंच राष्ट्रीय उद्यान आपका सिवनी छिंदवाड़ा जिले में फैला हुआ है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य नौरादेही अभ्यारण्य सागर में है और इसका क्षेत्रफल अगर आपसे पूछा जाए तो ग्यारह सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है। वहीं राला मंडल जो कि प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है, यह कितने वर्ग किलोमीटर में फैला है? तो दो दशमलव तीन चार वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। वहीं गांधी सागर जो आपका आपका अभ्यारण्य है तीन सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर में मंदसौर जिले में फैला हुआ है। तथा पेंच जो आपका अभ्यारण्य है इसका कुल क्षेत्रफल आपसे पूछा जाए तो चौवालीस चौवालीस दशमलव नौ वर्ग किलोमीटर में जो है ये आपका फैला हुआ है। तो यह थी इनसे जुड़ी जानकारी। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान व अभ्यारण्यों में सबसे अधिक कौन सा जानवर पाया जाता है? चार ऑप्शन है, नीलगाय, हिरण, बाघ या चीतल। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है चीतल जो अभ्यारण्य है आपके मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्यों में जो है आपका सर्वाधिक पाया जाता है। मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान तथा अभ्यारण्यों में मुख्यतः बाघ, तेंदुआ, सांभर, नीलगाय, चीतल, चिंकारा, हिरण आदि जानवर आपके पाए जाते हैं। इनमें से चीतल सर्वाधिक संख्या में आपका पाया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि राष्ट्रीय उद्यान तथा अभ्यारण्य की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? चार ऑप्शन है, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। तो इसका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है पहला स्थान। तो राष्ट्रीय उद्यान तथा अभ्यारण्य की दृष्टि से पूरे देश भर में कोई किस राज्य का पहला स्थान आता है तो वह है हमारा प्यारा मध्य प्रदेश है। और यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यानों की अगर बात की जाए कि राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं तो आपके बारह राष्ट्रीय उद्यान है और अभ्यारण्यों की बात करें तो तीस अभ्यारण्य आपके मध्य प्रदेश में वर्तमान के दृष्टिकोण में है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो अभी हाल ही में आपको बताया है, यह है आपका राला मंडल अभ्यारण्य। और कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका इंदौर जिले में स्थित है और इसका कुल क्षेत्रफल अगर आपसे पूछा जाए तो दो दशमलव तीन चार वर्ग किलोमीटर में जो है ये आपका फैला हुआ है। सैलाना अभ्यारण्य आपका कहाँ पर है? रतलाम में स्थित है। ओरछा कहाँ पर, ओरछा अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? निवाड़ी जिले में। और छिंदवाड़ा तो खुद ही आपका एक जिला है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। तो मध्य प्रदेश में आपके तीस अभ्यारण्य है, इनमें से सबसे छोटा अभ्यारण्य राला मंडल इंदौर में स्थित है और इसका क्षेत्रफल दो दशमलव तीन चार वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? देखिए यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान पूछ रहा है, चार ऑप्शन है, फासिल, माधव, वन विहार या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो फासिल या जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका डिंडोरी में स्थित है, यह जो है मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है और यहाँ से भी जो है क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं। तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान फासिल डिंडोरी है, जिसका क्षेत्रफल मात्र जीरो दशमलव दो सात वर्ग किलोमीटर है, जबकि वन विहार का जो क्षेत्रफल है यह आपका चार दशमलव चार पाँच वर्ग किलोमीटर में है। और यह कहाँ पर है? तो यह भोपाल में स्थित है। वहीं जो माधव राष्ट्रीय उद्यान है इसका क्षेत्रफल तीन सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है और यह जो है आपके मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में आपका स्थित है। तो इसी के साथ आज का जो हमारा यह मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य से संबंधित जो हमारा पार्ट वन था कंप्लीट होता है। सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर और बता देते हैं कि इसके पार्ट टू, पार्ट थ्री और पार्ट फोर, फोर भी जो है आपका आने वाला है, यानी कि तीन और पार्ट इसी टॉपिक से संबंधित जो है आपके आने वाले हैं, ताकि जो आपका टॉपिक है मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य आपका अच्छे से कवर हो जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर भी करिएगा और चैनल पर सब पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much.